जन्माष्टमी आने वाली फ्रेंड्स और जन्माष्टमी पर हर कोई यही चाहता है कि लड्डू गोपाल जी हमारे घर पर आए। तो देखिए थोड़ा सा समय रहते ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आप भी अपने अच्छे से तैयारी कर सके। अगर आप भी लड्डू गोपाल जी अपने घर पर ला रहे हैं तो ये संपूर्ण सामग्री आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगी। तो सबसे पहले तो आपको अपने कान्हा जी खरीदने और फिर कितने नंबर के उस हिसाब से आपको उनकी पोशाक ले लेनी है। तो शुरू में आप देखिए एक दो कॉटन की सिंपल लीजिए ताकि वो नाइट में आप पहना सके और दिन के लिए इस तरीके की सुंदर सी थोड़ा सा हैवी लुक की ले सकते हैं। मैचिंग की पगड़ी आप साथ में मिल जाएगी, आपको वो लीजिएगा। और ये एक बंसी तो ज़रूर से बनती है, कान्हा जी को बांसुरी बहुत अच्छी लगती है और सज सवज कर रहना भी उन्हें बहुत अच्छा लगता है। तो श्रृंगार के बहुत सारे आपको आइटम बाज़ार में मिल जाएँगे, लेकिन जितना आपको आपका देखिए भाव है, जितने आपकी स्थिति है, आप उस हिसाब से एक दो ही पहले खरीदेगा। बाद में तो देखिए हम धीरे धीरे सोने चांदी के आप ले सकते हैं, लेकिन हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता तो ये ज़रूरी भी नहीं है। तो जैसे आपको बाज़ार में मिलते हैं आप वो ले, ले सकते हैं। तो देखिए बाद में तो धीरे धीरे हमारे पास कलेक्शन बढ़ता ही जाता है। तो शुरुआत में आप एक दो यही ये सब लीजिएगा। ठाकुर जी को इत्र और चंदन सेवा बहुत प्रिय होती है तो उनके लिए ये भी आप ज़रूर से लीजिएगा। अगर आपको इस वो जो घिसने वाला आता है लकड़ी वाला वो कहीं पर अच्छा से शुद्ध क्वालिटी का मिलता है तो आप वो लीजिएगा, वरना तो इस तरीके का आप तिलक यूज़ कर सकते हैं। स्नान के लिए भी देखिए हमें एक अलग से बर्तन रखना है जो थोड़ा सा गहराई वाला इस टाइप का आप यूज़ कीजिएगा। और कलश से भी आप उनको स्नान करवा सकते हैं या फिर जो दक्षिणावर्ती शंख आता है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। और ये है मेरे लड्डू गोपाल जी का एक टावल। गौ माता कान्हा जी के पास ज़रूर से हमें रखनी चाहिए। कहते हैं कि हमारी अनुपस्थिति में गौ माता ही उनकी सेवा करती है। तो आप मार्बल की, चांदी की या पीतल की जैसे भी है आप रख सकते हैं अपने हिसाब से। मोर पंख देखिए वास्तु के हिसाब से भी बहुत अच्छा होता है और कान्हा जी को भी बहुत प्रिय उन्होंने अपने सर पर इसे धारण किया है। तो आप इस तरीके का मोर पंख रख सकते हैं या फिर सिंपल जो आता है वो भी रख सकते हैं। हमारा देखिए थोड़ा सा ही ख़राब हो रखा है। भोग के लिए आपको लड्डू गोपाल जी के लिए अलग से बर्तन रखने हैं। और आसन देखिए आपको छोटे बड़े बहुत सारे आपको मार्केट में ऑप्शन मिल जाएँगे। तो अगर आप मेरी माने तो बड़े साइज़ का ही आप थोड़ा सा लीजिएगा पहले। तो इसमें देखिए आप बैठा भी सकते हैं और सुला भी सकते हैं। तो एक ही आसन से आपके सब काम हो जाएँगे। और चारपाई है, बेड है, ये सब भी आपको मिल जाएगा। लेकिन ये बेड तो देखिए मैंने खुद ही बनाया था। अब साथ में ही तकिए, चद्दर ये सब भी हमें चाहिएंगे। तो एक एक जोड़ी आप ये लीजिएगा। बाद में तो देखिए धीरे धीरे करके आप घर पर भी इनको बना सकते हैं, बहुत आसान है। तो ये जो ब्लू कुशन आप देख रहे हैं, देखिए मैंने घर पर ही बनाए थे और ये मेरे लड्डू गोपाल जी की मच्छरदानी है। जन्माष्टमी पर झूला तो ज़रूर से झुलाया जाता है कान्हा जी को तो एक झूला भी आपके पास होना चाहिए। और देखिए तुलसी दल के बिना जो है हमारे लड्डू गोपाल जी भोग स्वीकार नहीं करते तो या तो आप एक तुलसी का गमला रख लीजिएगा अपने घर में। अगर आपके पास गमला नहीं है तो आप इस तरीके की तुलसी माला आपको मिल जाएगी, ये आप उनको धारण करवा दीजिएगा। साथ ही वैजंती माला है, चंदन माला, ये भी ठाकुर जी को बहुत प्रिय है तो ये भी आप उनके लिए खरीद सकते हैं। और फ्रेंड्स देखिए साथ में ही जो है दीपक है, घंटी है, धूप बत्ती, अगरबत्ती, ये सब तो हमारे घर में होते ही है तो वो सब मैंने इंक्लूड नहीं किया है। तो आप अपने हिसाब से ये सब।